Good morning students, I am your maths teacher Sapna Chawla. बेटा आज हमारा नया चैप्टर 15 जो कि है मेज़रमेंट्स, वो स्टार्ट हो रहा है। बेटा मैंने आपको पहले भी बताया था मेज़रमेंट के लिए डिफरेंट यूनिट्स होते हैं, kilogram, gram, metre, centimetre, millimetre और मिलीलीटर, इस तरह से कई तरह के आपके होते हैं मेज़रमेंट्स के यूनिट्स। ठीक है, तो आज हम उन्हें सीखेंगे किस तरह से कन्वर्ट किया जाता है, like centimetre to milli, centimetre to metre, metre to centimetre, metre to millimetre, इस तरह से किस तरह से एक यूनिट से दूसरी यूनिट में कन्वर्ट किया जाता है बेटा, आज हम ये सीखेंगे। तो आपको ये सब चीज़ें पता होना चाहिए कि how many centimetre are there in metre, how many metre are there in kilometre, या how many centimetre are in metre, how many millimetre are in a metre. तो ये सारी यूनिट्स आपको पता होनी चाहिए कि किसमें कितना होती है क्वांटिटी। ठीक है, तो आज अभी हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट पार्ट से। 749 सेंटीमीटर इनटू मीटर, आपने सेंटीमीटर टू मीटर में कन्वर्ट करना है। ध्यान से देखिए बेटा, 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होते हैं, therefore 1 centimetre is equal to 1 upon hundred metre. तो अब आप देखिए आपके पास कितने हैं, 749, अपॉन में 100 आ जाएगा, टू जीरोज हैं, टू डेसिमल प्लेस तक आप इसे लिख देंगे बेटा। इसी तरह से सेम नेक्स्ट है, डिफरेंस इतना है कि इसमें ऑलरेडी डेसिमल था तो वो रिमूव होगा, अपॉन में 10 आएगा, इंटू 100 है तो आप क्या करेंगे, कैंसल आउट कर देंगे इसमें 0 से 0, और आपका आंसर आ जाएगा सेवन फाइव सेवेंटी सेंटीमीटर। पहले वाले पार्ट में हमने सेंटीमीटर से मीटर में कन्वर्ट किया था, इसमें हमने मीटर टू सेंटीमीटर कन्वर्ट किया है। अब आप नेक्स्ट देखिए, अब आता है आपका मीटर टू मिलीमीटर। देखिए बेटा इसमें क्या है, 1 मीटर में 1000 मिलीमीटर होते हैं, तो ये डेसिमल में था, रिमूव हुआ डेसिमल, अपॉन में 10 आया, इंटू में 1000 आया, 0 से 0 कैंसिल आउट, आंसर आ गया 1600 मिलीमीटर बेटा। नेक्स्ट देखिए सेंटीमीटर टू मीटर, ये हम लोग कर चुके हैं फर्स्ट पार्ट में, बिल्कुल एज इट इज़ होगा आपका। नेक्स्ट देखिए अब आ गया आपका मिलीमीटर टू सेंटीमीटर। अब 1 मिलीमीटर में 1 अपॉन टेन सेंटीमीटर होते हैं, 96 है अपॉन में 10, 9.6 सेंटीमीटर आ जाएगा बेटा। नेक्स्ट आता है आपका 2460 मिलीमीटर, मिलीलीटर इनटू लीटर। अब आपने मिलीलीटर टू लीटर में कन्वर्ट करना है, वही 1000 होते हैं इसमें भी, 1000 से आप डिवाइड करेंगे तो 1000 में आपकी 3 ज़ीरो होती हैं। ठीक है बेटा, तो आप कैंसिल आउट करना चाहें तो इन ज़ीरोज़ को कैंसिल आउट कर दीजिए और उसके बाद आपका आंसर आ जाएगा 2.46 लीटर बेटा। अब आता है आपका वही सेम Millilitre to litre. Same आपका वही का वही प्रोसीजर रहेगा। इसमें डेसिमल है तो डेसिमल रिमूव हो के अपॉन में टेन बन जाएगा। ठीक है बेटा? तो अब आपका आ जाएगा टेन थाउज़ेंड। अब आपका फोर डेसिमल प्लेस तक जाएगा बेटा। तो zero point zero four five zero four litre. इस तरह से कन्वर्जन होगी बेटा। नेक्स्ट भी आपके ऐसे ही सारे सम ऐसे ही होने हैं। अब आपका है किलोग्राम टू ग्राम। किलोग्राम में थाउज़ेंड ग्राम होते हैं, ठीक है। टू डेसिमल प्लेस था, अपॉन में हंड्रेड आया, टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल आउट हो गई, ten thousand one hundred ninety gram answer आ जाएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी ऐसे ही है आपका। अब आपका रिवर्स है, ग्राम टू किलोग्राम में कन्वर्ट करना है तो वन अपॉन थाउजेंड बन जाएगा और थ्री डेसिमल प्लेस तक आपका आंसर आएगा बेटा। नेक्स्ट देखिए, ये भी एज इट इज़ ही है आपका, डेसिमल था बस डेसिमल रिमूव होगा और उसके बाद कैंसिल आउट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है आपका metre to kilometre, one metre one upon thousand kilometre, thousand से डिवाइड करेंगे, थ्री डेसिमल प्लेस तक जाएगा आपका, किलोमीटर में आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसमें क्या है, किलोमीटर टू मीटर में कन्वर्ट करना है आपने, तो वही वन थाउजेंड होते हैं आपके मीटर्स, अपॉन में हंड्रेड आएगा क्योंकि टू डेसिमल प्लेस है और इंटू में थाउजेंड आएगा, ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल आउट करके इलेवन थाउजेंड सेवेंटी मीटर आपका आंसर आ जाएगा। इस तरह से बेटा डिफरेंट कन्वर्जेशन के सम्स हैं, आपने ध्यान से सॉल्व करने हैं। Thank you.